8 सितंबर गणेश चतुर्थी स्थापना के बाद मनोकामना पूर्ति के लिए 5 दीपक यहाँ जला देना। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, आप भी अगर 8 सितंबर गणेश स्थापना के बाद गुरुजी द्वारा बताए गए तरीके से 5 दीपक जलाकर रख देते हैं तो आपकी पूरी जिंदगी बदल जाएगी। आप देखेंगे कि इस दीपक की रोशनी आपके पूरे जीवन को उजाले से भर देगी। आपके द्वारा किया गया हर एक कार्य सफल होगा। महादेव की कृपा से आपका जीवन पूरी तरह से खुशहाल होगा। विघ्नहर्ता गणपति महाराज आपके हर कार्य सिद्ध करेंगे, क्योंकि गणेश चतुर्थी में गणपति भगवान की विशेष रूप से पूजा अर्चना की जाती है, उनकी स्थापना की जाती है और गणपति जी हर किसी के दुख हर लेते हैं। इस दिन अगर आप कोई छोटा सा उपाय भी विधि विधान के साथ कर लेते हैं तो यकीन मानिए आपकी बड़ी से बड़ी मनोकामना पूरी होगी, क्योंकि कई बार बड़ी से बड़ी पूजा पाठ या अनुष्ठान भी हमें वो उपलब्धि नहीं दिला पाते जो छोटे से छोटा उपाय हमें दिलाता है। ऐसा तब होता है जब हम किसी शुभ मुहूर्त में पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ पूरी जानकारी लेकर सही समय पर किसी उपाय को करते हैं। बहुत से लोगों ने इस उपाय को किया भी है और उन्हें इसका लाभ भी मिला है। आप भी इस उपाय को करके देखें, आपके जीवन में ऐसा परिवर्तन आएगा किसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। 5 दीपक का यह उपाय कैसे करना है, इस बारे में फुल इंफॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। अपनी जिंदगी को पूरी तरह से बदलने के लिए, सुख समृद्धि से भरने के लिए 5 दीपक का ये उपाय आपको कब करना है, कैसे करना है, इस बारे में सबसे पहले जानकारी पाना जरूरी है, क्योंकि बिना जानकारी के किया गया कोई भी काम आपको पूरा फायदा नहीं दिलाएगा। इस उपाय को आप गणेश चतुर्थी स्थापना के बाद सुबह या शाम जब मंदिर खुले रहते हैं उस समय कर सकते हैं। आप अगर शिवजी के मंदिर में जाकर इस उपाय को करें तो आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। उपाय करने के लिए आप इस दिन सुबह सुबह स्नान कर लीजिए या किसी कारणवश अगर आपको लेट हो जाता है तो शाम को भी इस उपाय को आप कर सकते हैं। उपाय करने के लिए घर की जो माता बहनें होती है उनमें से कोई एक बड़ी ही ये उपाय करे, लेकिन किसी कारणवश अगर माता या बहनें ये उपाय नहीं कर सकती तब घर का कोई बड़ा पुरुष भी इस उपाय को कर सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन घर के सभी सदस्यों को इस उपाय को बारी बारी से करने की जरूरत नहीं है। घर का कोई एक मुख्य सदस्य इस उपाय को करेगा तो घर के सभी सदस्यों के जीवन में शुभ फलों की प्राप्ति होगी और मनोकामनाएं पूरी होगी। चलिए जान लेते हैं 5 दीपक का उपाय कैसे करना है। इस उपाय को करने के लिए आपको किन चीजों की जरूरत होगी? इस उपाय को करने के लिए आपको मिट्टी के दीपक की जगह आटे का पांच दीपक बनाकर तैयार करना है। सादा आटा गूंथकर उसके पांच दीपक बना ले। इस दीपक को आप एक थाली में रखकर उसमें शुद्ध घी के साथ गोल बत्ती लगा दे, क्योंकि शिवजी की किसी भी पूजा आराधना में गोल बत्ती का ही प्रयोग किया जाता है। दीपक में आप हमेशा शुद्ध घी डाले बनाए गए पांच दीपक को पांच अलग-अलग जगह पर रखना होगा, इसलिए आप दीपक को जहां-जहां रखने वाले हैं, यानी आपको जहां-जहां रखने के लिए बताया जाएगा वहां पर दीपक रखने की जगह पर आप कुछ चावल के दाने रखें या फूल की पंखुड़ियां रख दे। सीधा जमीन पर दीपक को न रखे। शिव जी के मंदिर में जाकर बनाए गए पांच दीपक में से पहला दीपक आपको शिव जी के सामने रखना है, इसलिए आप दीपक लेकर मंदिर में शिव जी की मूर्ति जहां स्थापित है वहां बने चौखट या द्वार पर ही इस दीपक को रखें और शिव जी का दर्शन करें। ध्यान रहे, दीपक को हमेशा अपने राइट साइड यानी दाहिने हाथ की तरफ ही रखना चाहिए। दीपक रखने के बाद आप अपनी मनोकामना बोलकर शिव जी से प्रार्थना करें और कम से कम ग्यारह या इक्कीस बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। उसके बाद दूसरा दीपक आप बेल के पेड़ के नीचे रख दे। अगर मंदिर में बेल का पेड़ ना हो तो मंदिर के आसपास किसी बेल के पेड़ के नीचे आप दूसरा दीपक जलाकर रख दे और वहां माता पार्वती और शिव जी का विशेष रूप से ध्यान करके आप अपनी मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करें। तीसरे नंबर का दीपक आपको आंवले के पेड़ के नीचे रखना है। आपको अगर आंवले का पेड़ नहीं मिलता है तो आप किसी भी ऐसे पेड़ के नीचे रखें जिसकी प्रतिदिन पूजा पाठ किया जाता है। इसके बाद चौथा दीपक आप अपने घर के पास स्थित किसी मंदिर, सरोवर या तालाब के पास जाकर जल में प्रवाहित कर दे। ध्यान रहे, आपको जलता हुआ दीपक ही जल में प्रवाहित करना है। इसके बाद मां पार्वती और शिव जी का नाम लेते हुए प्रार्थना करें कि आपकी हर मनोकामना पूरी हो। अब आपके पास बचा हुआ एक दीपक लेकर आप अपने घर वापस आए और घर के मेन गेट पर घर के बाहर की तरफ मुंह करके खड़े हो जाए और अपने दाहिने हाथ की तरफ पांचवा दीपक जलाना है और इस दीपक को जलाते समय विशेष रूप से अपनी उस मनोकामना को बोले जिसकी पूर्ति के लिए आप इस उपाय को कर रहे हैं। दीपक जलाते समय आप अपनी मनोकामना जरूर बोले। शिवजी की कृपा से आपकी मनोकामना पूर्ति के रास्ते तुरंत खुलने लगेंगे। आपके द्वारा किया गया ये उपाय आपके जीवन में पॉजिटिव चेंज लाएगा। एक अन्य उपाय करने के लिए आप एक दीपक लेकर इस दीपक के अंदर रुई की गोल बत्ती लगाकर शुद्ध घी डालकर पूरे फूल वाली दो लौंग दीपक के अंदर रख दे और अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए मां लक्ष्मी और शिव जी से प्रार्थना करते हुए अपने घर के मंदिर में शाम के समय इस दीपक को जला दे। मंदिर में मां लक्ष्मी और शिव जी की एक साथ पूजा करे और उनके आगे इस दीपक को जला दे। जब भी आप लौंग डालकर कोई दीपक जलाते हैं तो सबसे पहले आप देखेंगे कि जैसे ही लौंग वाला दीपक आप मां लक्ष्मी और शिवजी के सामने जला देंगे तो आपके जीवन में चल रही धन संबंधित सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। जहां से आपको उम्मीद नहीं थी वहां से भी आपको धन प्राप्त होने लगेगा। आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी होने लगेगी। कोई भी व्यक्ति पांच दीपक का ये उपाय अगर पूरी श्रद्धा और निष्ठा के साथ करता है तो उसे मां लक्ष्मी और शिवजी की कृपा जरूर प्राप्त होती है। ध्यान रहे, किसी भी उपाय को करने के लिए जब आपको दीपक जलाना हो तो आप माचिस अपने घर से लेकर जाएं, क्योंकि किसी और से माचिस मांगकर दीपक जलाने से आपके पुण्य फल का आधा फल उस व्यक्ति को प्राप्त होता है। 8 सितंबर गणेश चतुर्थी स्थापना के बाद मनोकामना पूर्ति के लिए पांच दीपक यहाँ जला देना। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, आप भी अगर 8 सितंबर गणेश स्थापना के बाद गुरुजी द्वारा बताए गए तरीके से पांच दीपक जलाकर रख देते हैं तो आपकी पूरी जिंदगी बदल जाएगी। आप देखेंगे कि इस दीपक की रोशनी आपके पूरे जीवन को उजाले से भर देगी। आपके द्वारा किया गया हर एक कार्य सफल होगा। महादेव की कृपा से आपका जीवन पूरी तरह से खुशहाल होगा। विघ्नहर्ता गणपति महाराज आपके हर कार्य सिद्ध करेंगे, क्योंकि गणेश चतुर्थी में गणपति भगवान की विशेष रूप से पूजा अर्चना की जाती है, उनकी स्थापना की जाती है और गणपति जी हर किसी के दुख हर लेते हैं। इस दिन अगर आप कोई छोटा सा उपाय भी विधि विधान के साथ कर लेते हैं तो यकीन मानिए आपकी बड़ी से बड़ी मनोकामना पूरी होगी, क्योंकि कई बार बड़ी से बड़ी पूजा पाठ या अनुष्ठान भी हमें वो उपलब्धि नहीं दिला पाते जो छोटे से छोटा उपाय हमें दिलाता है। ऐसा तब होता है जब हम किसी शुभ मुहूर्त में पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ पूरी जानकारी लेकर सही समय पर किसी उपाय को करते हैं। बहुत से लोगों ने इस उपाय को किया भी है और उन्हें इसका लाभ भी मिला है। आप भी इस उपाय को करके देखें, आपके जीवन में ऐसा परिवर्तन आएगा किसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। पांच दीपक का यह उपाय कैसे करना है, इस बारे में फुल इंफॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। अपनी जिंदगी को पूरी तरह से बदलने के लिए, सुख समृद्धि से भरने के लिए पांच दीपक का ये उपाय आपको कब करना है, कैसे करना है, इस बारे में सबसे पहले जानकारी पाना जरूरी है, क्योंकि बिना जानकारी के किया गया कोई भी काम आपको पूरा फायदा नहीं दिलाएगा। इस उपाय को आप गणेश चतुर्थी स्थापना के बाद सुबह या शाम जब मंदिर खुले रहते हैं उस समय कर सकते हैं। आप अगर शिवजी के मंदिर में जाकर इस उपाय को करें तो आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। उपाय करने के लिए आप इस दिन सुबह सुबह स्नान कर लीजिए या किसी कारणवश अगर आपको लेट हो जाता है तो शाम को भी इस उपाय को आप कर सकते हैं। उपाय करने के लिए घर की जो माता बहनें होती है उनमें से कोई एक बड़ी ही ये उपाय करे, लेकिन किसी कारणवश अगर माता या बहनें ये उपाय नहीं कर सकती तब घर का कोई बड़ा पुरुष भी इस उपाय को कर सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन घर के सभी सदस्यों को इस उपाय को बारी-बारी से करने की जरूरत नहीं है। घर का कोई एक मुख्य सदस्य इस उपाय को करेगा तो घर के सभी सदस्यों के जीवन में शुभ फलों की प्राप्ति होगी और मनोकामनाएं पूरी होगी। चलिए जान लेते हैं पांच दीपक का उपाय कैसे करना है। इस उपाय को करने के लिए आपको किन चीजों की जरूरत होगी। इस उपाय को करने के लिए आपको मिट्टी के दीपक की जगह आटे का पांच दीपक बनाकर तैयार करना है। सादा आटा गूंथकर उसके पांच दीपक बना ले। इस दीपक को आप एक थाली में रखकर उसमें शुद्ध घी के साथ गोल बत्ती लगा दे, क्योंकि शिवजी की किसी भी पूजा आराधना में गोल बत्ती का ही प्रयोग किया जाता है। दीपक में आप हमेशा शुद्ध घी डाले। बनाए गए पांच दीपक को पांच अलग-अलग जगह पर रखना होगा, इसलिए आप दीपक को जहां-जहां रखने वाले हैं, यानी आपको जहां-जहां रखने के लिए बताया जाएगा वहां पर दीपक रखने की जगह पर आप कुछ चावल के दाने रखें या फूल की पंखुड़ियां रख दे। सीधा जमीन पर दीपक को न रखे। शिव जी के मंदिर में जाकर बनाए गए पांच दीपक में से पहला दीपक आपको शिव जी के सामने रखना है, इसलिए आप दीपक लेकर मंदिर में शिव जी की मूर्ति जहां स्थापित है वहां बने चौखट या द्वार पर ही इस दीपक को रखें और शिवजी का दर्शन करें। ध्यान रहे, दीपक को हमेशा अपने राइट साइड यानी दाहिने हाथ की तरफ ही रखना चाहिए। दीपक रखने के बाद आप अपनी मनोकामना बोलकर शिवजी से प्रार्थना करें और कम से कम ग्यारह या इक्कीस बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें।
उसके बाद दूसरा दीपक आप बेल के पेड़ के नीचे रख दे। अगर मंदिर में बेल का पेड़ ना हो तो मंदिर के आसपास किसी बेल के पेड़ के नीचे आप दूसरा दीपक जलाकर रख दे और वहां माता पार्वती और शिव जी का विशेष रूप से ध्यान करके आप अपनी मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करें। तीसरे नंबर का दीपक आपको आंवले के पेड़ के नीचे रखना है। आपको अगर आंवले का पेड़ नहीं मिलता है तो आप किसी भी ऐसे पेड़ के नीचे रखें जिसकी प्रतिदिन पूजा पाठ किया जाता है। इसके बाद चौथा दीपक आप अपने घर के पास स्थित किसी मंदिर, सरोवर या तालाब के पास जाकर जल में प्रवाहित कर दे। ध्यान रहे, आपको जलता हुआ दीपक ही जल में प्रवाहित करना है। इसके बाद मां पार्वती और शिव जी का नाम लेते हुए प्रार्थना करें कि आपकी हर मनोकामना पूरी हो। अब आपके पास बचा हुआ एक दीपक लेकर आप अपने घर वापस आए और घर के मेन गेट पर घर के बाहर की तरफ मुंह करके खड़े हो जाए और अपने दाहिने हाथ की तरफ पांचवा दीपक जलाना है और इस दीपक को जलाते समय विशेष रूप से अपनी उस मनोकामना को बोले जिसकी पूर्ति के लिए आप इस उपाय को कर रहे हैं। दीपक जलाते समय आप अपनी मनोकामना जरूर बोले। शिवजी की कृपा से आपकी मनोकामना पूर्ति के रास्ते तुरंत खुलने लगेंगे। आपके द्वारा किया गया ये उपाय आपके जीवन में पॉजिटिव चेंज लाएगा। एक अन्य उपाय करने के लिए आप एक दीपक लेकर इस दीपक के अंदर रुई की गोल बत्ती लगाकर शुद्ध घी डालकर पूरे फूल वाली दो लौंग दीपक के अंदर रख दे और अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए मां लक्ष्मी और शिव जी से प्रार्थना करते हुए अपने घर के मंदिर में शाम के समय इस दीपक को जला दे। मंदिर में मां लक्ष्मी और शिवजी की एक साथ पूजा करे और उनके आगे इस दीपक को जला दें। जब भी आप लौंग डालकर कोई दीपक जलाते हैं तो सबसे पहले आप देखेंगे कि जैसे ही लौंग वाला दीपक आप मां लक्ष्मी और शिवजी के सामने जला देंगे तो आपके जीवन में चल रही धन संबंधित सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। जहां से आपको उम्मीद नहीं थी वहां से भी आपको धन प्राप्त होने लगेगा। आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी होने लगेगी। कोई भी व्यक्ति पांच दीपक का ये उपाय अगर पूरी श्रद्धा और निष्ठा के साथ करता है तो उसे मां लक्ष्मी और शिवजी की कृपा जरूर प्राप्त होती है। ध्यान रहे, किसी भी उपाय को करने के लिए जब आपको दीपक जलाना हो तो आप माचिस अपने घर से लेकर जाएं, क्योंकि किसी और से माचिस मांगकर दीपक जलाने से आपके पुण्य फल का आधा फल उस व्यक्ति को प्राप्त होता है। 8 सितंबर गणेश चतुर्थी स्थापना के बाद मनोकामना पूर्ति के लिए 5 दीपक यहाँ जला देना। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आप भी अगर 8 सितंबर गणेश स्थापना के बाद गुरुजी द्वारा बताए गए तरीके से 5 दीपक जलाकर रख देते हैं तो आपकी पूरी जिंदगी बदल जाएगी। आप देखेंगे कि इस दीपक की रोशनी आपके पूरे जीवन को उजाले से भर देगी। आपके द्वारा किया गया हर एक कार्य सफल होगा। महादेव की कृपा से आपका जीवन पूरी तरह से खुशहाल होगा। विघ्नहर्ता गणपति महाराज आपके हर कार्य सिद्ध करेंगे, क्योंकि गणेश चतुर्थी में गणपति भगवान की विशेष रूप से पूजा अर्चना की जाती है, उनकी स्थापना की जाती है और गणपति जी हर किसी के दुख हर लेते हैं। इस दिन अगर आप कोई छोटा सा उपाय भी विधि विधान के साथ कर लेते हैं तो यकीन मानिए आपकी बड़ी से बड़ी मनोकामना पूरी होगी, क्योंकि कई बार बड़ी से बड़ी पूजा पाठ या अनुष्ठान भी हमें वो उपलब्धि नहीं दिला पाते जो छोटे से छोटा उपाय हमें दिलाता है। ऐसा तब होता है जब हम किसी शुभ मुहूर्त में पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ पूरी जानकारी लेकर सही समय पर किसी उपाय को करते हैं। बहुत से लोगों ने इस उपाय को किया भी है और उन्हें इसका लाभ भी मिला है। आप भी इस उपाय को करके देखें, आपके जीवन में ऐसा परिवर्तन आएगा किसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। 5 दीपक का यह उपाय कैसे करना है, इस बारे में फुल इंफॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। अपनी जिंदगी को पूरी तरह से बदलने के लिए, सुख समृद्धि से भरने के लिए 5 दीपक का ये उपाय आपको कब करना है, कैसे करना है, इस बारे में सबसे पहले जानकारी पाना जरूरी है, क्योंकि बिना जानकारी के किया गया कोई भी काम आपको पूरा फायदा नहीं दिलाएगा। इस उपाय को आप गणेश चतुर्थी स्थापना के बाद सुबह या शाम जब मंदिर खुले रहते हैं उस समय कर सकते हैं। आप अगर शिवजी के मंदिर में जाकर इस उपाय को करें तो आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। उपाय करने के लिए आप इस दिन सुबह सुबह स्नान कर लीजिए, या किसी कारणवश अगर आपको लेट हो जाता है तो शाम को भी इस उपाय को आप कर सकते हैं। उपाय करने के लिए घर की जो माता बहनें होती है उनमें से कोई एक बड़ी ही ये उपाय करे, लेकिन किसी कारणवश अगर माता या बहनें ये उपाय नहीं कर सकती तब घर का कोई बड़ा पुरुष भी इस उपाय को कर सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन घर के सभी सदस्यों को इस उपाय को बारी-बारी से करने की जरूरत नहीं है। घर का कोई एक मुख्य सदस्य इस उपाय को करेगा तो घर के सभी सदस्यों के जीवन में शुभ फलों की प्राप्ति होगी और मनोकामनाएं पूरी होगी। चलिए जान लेते हैं 5 दीपक का उपाय कैसे करना है। इस उपाय को करने के लिए आपको किन चीजों की जरूरत होगी।
इस उपाय को करने के लिए आपको मिट्टी के दीपक की जगह आटे का पांच दीपक बनाकर तैयार करना है। सादा आटा गूंथकर उसके पांच दीपक बना ले। इस दीपक को आप एक थाली में रखकर उसमें शुद्ध घी के साथ गोल बत्ती लगा दे, क्योंकि शिवजी की किसी भी पूजा आराधना में गोल बत्ती का ही प्रयोग किया जाता है। दीपक में आप हमेशा शुद्ध घी डाले। बनाए गए पांच दीपक को पांच अलग-अलग जगह पर रखना होगा, इसलिए आप दीपक को जहां-जहां रखने वाले हैं, यानी आपको जहां-जहां रखने के लिए बताया जाएगा वहां पर दीपक रखने की जगह पर आप कुछ चावल के दाने रखें या फूल की पंखुड़ियां रख दे। सीधा जमीन पर दीपक को न रखे। शिव जी के मंदिर में जाकर बनाए गए पांच दीपक में से पहला दीपक आपको शिव जी के सामने रखना है, इसलिए आप दीपक लेकर मंदिर में शिव जी की मूर्ति जहां स्थापित है वहां बने चौखट या द्वार पर ही इस दीपक को रखें और शिव जी का दर्शन करें। ध्यान रहे, दीपक को हमेशा अपने राइट साइड यानी दाहिने हाथ की तरफ ही रखना चाहिए। दीपक रखने के बाद आप अपनी मनोकामना बोलकर शिव जी से प्रार्थना करें और कम से कम ग्यारह या इक्कीस बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। उसके बाद दूसरा दीपक आप बेल के पेड़ के नीचे रख दे। अगर मंदिर में बेल का पेड़ ना हो तो मंदिर के आसपास किसी बेल के पेड़ के नीचे आप दूसरा दीपक जलाकर रख दे और वहां माता पार्वती और शिव जी का विशेष रूप से ध्यान करके आप अपनी मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करें। तीसरे नंबर का दीपक आपको आंवले के पेड़ के नीचे रखना है। आपको अगर आंवले का पेड़ नहीं मिलता है तो आप किसी भी ऐसे पेड़ के नीचे रखें जिसकी प्रतिदिन पूजा पाठ किया जाता है। इसके बाद चौथा दीपक आप अपने घर के पास स्थित किसी मंदिर, सरोवर या तालाब के पास जाकर जल में प्रवाहित कर दे। ध्यान रहे, आपको जलता हुआ दीपक ही जल में प्रवाहित करना है। इसके बाद मां पार्वती और शिव जी का नाम लेते हुए प्रार्थना करें कि आपकी हर मनोकामना पूरी हो। अब आपके पास बचा हुआ एक दीपक लेकर आप अपने घर वापस आए और घर के मेन गेट पर घर के बाहर की तरफ मुंह करके खड़े हो जाए और अपने दाहिने हाथ की तरफ पांचवा दीपक जलाना है और इस दीपक को जलाते समय विशेष रूप से अपनी उस मनोकामना को बोले जिसकी पूर्ति के लिए आप इस उपाय को कर रहे हैं। दीपक जलाते समय आप अपनी मनोकामना जरूर बोले। शिवजी की कृपा से आपकी मनोकामना पूर्ति के रास्ते तुरंत खुलने लगेंगे। आपके द्वारा किया गया ये उपाय आपके जीवन में पॉजिटिव चेंज लाएगा।
एक अन्य उपाय करने के लिए आप एक दीपक लेकर इस दीपक के अंदर रुई की गोल बत्ती लगाकर शुद्ध घी डालकर पूरे फूल वाली दो लौंग दीपक के अंदर रख दे और अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए मां लक्ष्मी और शिव जी से प्रार्थना करते हुए अपने घर के मंदिर में शाम के समय इस दीपक को जला दे। मंदिर में मां लक्ष्मी और शिव जी की एक साथ पूजा करे और उनके आगे इस दीपक को जला दें। जब भी आप लौंग डालकर कोई दीपक जलाते हैं तो सबसे पहले आप देखेंगे कि जैसे ही लौंग वाला दीपक आप मां लक्ष्मी और शिवजी के सामने जला देंगे तो आपके जीवन में चल रही धन संबंधित सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। जहां से आपको उम्मीद नहीं थी वहां से भी आपको धन प्राप्त होने लगेगा, आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी होने लगेगी। कोई भी व्यक्ति पांच दीपक का ये उपाय अगर पूरी श्रद्धा और निष्ठा के साथ करता है तो उसे मां लक्ष्मी और शिवजी की कृपा जरूर प्राप्त होती है। ध्यान रहे, किसी भी उपाय को करने के लिए जब आपको दीपक जलाना हो तो आप माचिस अपने घर से लेकर जाएं, क्योंकि किसी और से माचिस मांगकर दीपक जलाने से आपके पुण्य फल का आधा फल उस व्यक्ति को प्राप्त होता है। 8 सितंबर गणेश चतुर्थी स्थापना के बाद मनोकामना पूर्ति के लिए पांच दीपक यहाँ जला देना। ये इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको गुरुजी की कृपा प्राप्त होती रहे।